हलो दोस्तो नमस्कार SMKT चैनल में मैं आप सभी लोग का दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तो इस वीडिये में हम लोग बात करने वाले सेवेंथ स्टॉक से रिलेटेड आप सभी लोग को बता है कि पूरे मार्केट में ना कि सिफ इंडियान मार्केट में इसका इंपक्ट हम लोगों को इंडियान मार्केट में देखने को मिला कल की दिन की बात करें तो थाइसो पॉइंट सेंसेक्स निफ्टी डाउन था सेंसेक्स 800 प्लस पॉइंट दाउन था आज की दिन की बात करें तो निफ्टी सेंसेक्स हम लोगों को वापस नीचे जाते वे देखने को मिला है, so इससे हम लोग अंदाजा लगा सकते कि stock market में pressure अभी भी बना हुआ है and reason बहुत ही simple है globally जो चीजे चल रही है जिससे related बहुत सारी चीजे मैंने आपको बता दी अगर हम लोग यहाँ पे देखते कल के डो से related बाते so 1000 point की गिरावट यहाँ पे हो चुकी थी 3.5% से ज़्यादा वो यहाँ पे तूट चुका था so हम लोग कह सकते हैं अभी भी problem यहाँ पे बरकरार है बट आप सभी लोग को बता है जब ऐसी चीजे हो जाती है जो fundamentally strong shares रहते वो भी हम लोग को नीचे मिलना शुरू हो जाते जो कि एक अच्छी बात होती है so nifty 50 आज के दिन का performance आप देख सकते हो 31 points यहाँ पे भी down है उसी के साथ साथ अगर हम लोग census को भी यहाँ पे cover करते तो census भी आप यहाँ पे देख सकते हैं लगबग 80 point down है इससे हम लोग अंदाज अभी भी कह सकते कि जो pressure है अभी भी यहाँ पे created है अभी तक कोई भी जो pressure वाली चीज़े वो अभी तक यहाँ पे हटी नहीं हुई है तो जैसे मैंने का कि यह सारे stocks अगर आप देखोगे कल की दिन की में बात करूँ तो मैंने एक वीडियो भी बना दिया था जहाँ पे मैंने दिखाया कि nifty 50 का एक भी शेर यह zero मतलब एक भी शेर हम लोग को हरे निशान में देखने को नहीं मेल रहा था जितने भी 50 में से 50 शेर थे nifty 50 के वो लाल निशान में चल रहे थे यही चीज़े हम लोग को देखने को मिली जिसके वज़े से मैं हमेशा आप लोग को सिखाया कि जब ऐसी चीज़े आ जाती है जिनका बिजनेस बहुत अच्छा चलता है रिजल्ट भी अच्छे चलते है बट यस प्रेशर के कारण उनके शेर में भी बिक्वाली देखने को मिलती है तो ऐसे शेर के उपर आप ज़रूर नजर रख सकते हो तो ऐसे इस साथ स्टॉक में आपके सामने यहाँ पर रखने वालो तो वापस वो अपने ओरिजनल पोजिशन पे आने का पूरा दम जरूर रखते है तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मैं शुरुआत कर लेता हूँ सबसे पहले जो स्टॉक है बहुत ही अच्छा है फंडामेंटली स्टॉंग है आप नाम इसका देख सकते हो BSE Sensex में भी आता है Nifty 50 में भी आता है XL Technologies IT से जुड़ावा स्टॉक है लगबग 2% की गिरावट है आज की दिन की बात करें तो 11 से 12 पोइंट्स की गिरावट है 583 पे फिलाल यह स्टॉक चल रहा है बीच में स्टॉक लगबग approximately 620 के असपास था और भाहा से हम लोग को यह correction देखने को मिल रहा है 40 पोइंट का correction है शेर ने तो बहुत ही अच्छा का सा performance दिया है result outstanding थे company ने 1 इस टू 1 का bonus दिया है वरना company 1000 के उपर रह सकती थी तो overall company अगर आप long term के chart pattern की साब से देखोगे तो आप लोग को अच्छा ही performance करके देखने को मिलेगा जैसे कि 6 मैना, year till date अगर हम लोग देखते एक साल का chart pattern या फिर आप दिखना चाते हो पात साल का chart pattern तो यह ज़रूर बात है कि company long term के लिए बहुत बढ़ी है बट जैसे मैंने का कि यह जो tension है हम लोग को यहाँ पे coronavirus से देखने को मिले जो stock market को नीचे लेके जा सकता है तो अगर यह share नीचे जाता है तो आपके लिए एक अच्छी गासी opportunity रहेगी क्योंकि यह share बहुत ही अच्छा है coronavirus से related अगर हम लोग देखा जाए तो इतना कोई इसका संबंद आता नहीं है तो आपके इसके ओपर जरूर नजर रख सकते हो एक important news है जो कि मैं आप लोगों से छुपाना नहीं चाते है आप देख सकते हो एक ही दिन की यह news है 21 hours ago HCL Info System Managing Director रागवन रंगराजन उन्होंने यहाँ पे resign कर दिया quit कर दिया बट जैसे उनको पूछा गया कि यह quit करने का reason क्या है company में कोई internal issue है तो उन्होंने का ऐसा कुछ भी नहीं मैं अपने personal reason मतलब issue के कारण उनका personal जो answer है उन्होंने वो यहाँ पे दे दिया मतलब गिरावट अभी भी कायम है जो कि अगर हम लोग देख लेते 25th feb को सो बहुत ही शांदर यहाँ पे deliveries उटाएगे 63% से जादा एक बहुत ही जबरदस decent percentage ही माना जाता है जिसे आप अंदाजाल लगा सकते हो तो company बहुत यची कमपनी में कोई भी गड़बड़ी है नहीं तो यही कहना चाता हूँ इस company को आप watch list में जरूर डालने ना अगर stock market और crash हो जाता है तो यह stock आपको और भी नीचे मिल सकता है उसके बाद second demart येस दोस्तो एवनी supermart आप सभी लोग को पता है इस stock से related हम लोगो ने हमारे जो जितना भी capital था उसको मेंने कहा था आप लोगों को आप चाते हो इसको तो 5 हिस्सों में divide कर सकते हो अगर आप चाते तो इसको 2 हिस्सों में divide कर सकते हो बट सबसे पहले जो हमारा installment है 2350 जो कि बहुत ही close था 2350 बट इतना भी बुरा नहीं था मैं आपको calculate करके भी बताऊंगा 2350 जो आप यहाप यहाप देख सकते हो closing दिये सो जीन भी लोगों ने किया होगा मतलब मैं तो खुद follow करता हूँ जो मैं आपके सामने रखता हूँ आप चाहो तो follow कर सकते हैं फिर unfollow भी कर सकते हैं ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सो 2350 पर यहापर first installment लग चुका है सो यह अच्छी बात है अगर हम लोग demart का high देखते हैं लगबग 2500 के उपर हम लोग को high देखने को मिला अभी हमारे लोग जो second installment रहेगा उसके उपर हम लोगों ने यहापर focus रखना है सो दोस्तों इसके बाद जो मेरा next installment रहने वाला है वो लगबग 2250 के उपर रहने वाला है आप सभी लोग को बता है जितना deep जाएगा मैं वहापर buying करने वाला हूँ 2250 के बाद मैं बहुत ही close रख रहा हूँ 2200 उसके बाद 2100 और आखिर में 2000 सो यह मेरे level से first level आप सभी लोग को मैंने बता दिया था 2350 जो की अचिव हो चुका है अब यहापर 100 points के अगर और गिरावट होती है तो बहुत ही अच्छी बात है हम लोग को यह share और नीचे लेवल पर मिल जाएगा वापस के रहा हूँ स्टॉक अगर crash होता है तो उससे डरने की ज़रूरत में बहुत सर रिटेल ने में शक डर जाते मैं वापस के रहा हूँ कमपनी में internal कोई इशु नहीं है आपको ऐसे ही स्टॉक नीचे मिल जाएगा तो उसका फाइदा उठाना आप लोग को आना चाहिए यह सारी strategy में आप के सामने यहाँ पर रख दिये तो अगर आप यहाँ पर calculate भी करोगे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कितना average price आ जाता है जितने भी levels में आपके सामने यहाँ पर रख दिये उसका average price हम लोग कह सकते है 2180 यहाँ पर हम लोग को देखने को मिलेगा जो कि एक मुझे बहुत ही शांदार level रख रहा है यह चीज में follow कर रहो आप चाहो तो इसको follow कर सकते है या फिर unfollow भी कर सकते हो वापस के रहा हूँ डरने की कोई जरूत नहीं है बहुत ही अच्छी बात है अगर stock market में गिरावाट अती है और DMART जैसा fundamental strong share जहाँ पे आप सभी लोग को पता है 2316 पे जो institutionals थे उन्होंने कितनी जबरदस OFS में वहाँ पे oversubscribe कर दिया था जरूर कियाना चाता हूँ यह stock long term के लिए जरूर रहेगा अच्छा कासा return आपको जरूर दे पाएगा 25 फेब आज के दिन का भी performance देख लेते 48% से जादा यहाँ पे हम लोग को अच्छे कासे deliveries उठाई जाते वे देखने को मिल रही है तो यह चीज भी आप लोग जरूर consider क कर सकते हो सो दोस्तों दो स्टोक देखने के बाद तीसरा स्टोक आपके सामने open करते हैं जिसका नम Reliance industry है Yes Reliance industry में हम लोग को गिरावट देखने को मिल सकती है और भी गिरावट हो सकती है इस stock के ओपर आप लोगों ने जरूर नजर रखनी है बहुत अच्छा stock है आप सभी लोगों टो हम हजर से बाईंग करते जा सब इसको बाइंग करते जा रहे हैं मैं तो widget सबेद जली गर्मी बाद themes in the יודעette खर जबडा है समट कर जबी किया किरई आप सब ही अगां श्केछ ही इसमें high level पे भी buying किये में, उनको यही कहना चाहूँगा, आप लोगोंने exit होने की कोई जरूरत नहीं है, long term की सबसे आप लोगोंने इस stock को जरूर छोड़ देना चाहिए, आपका जो पैसा है वो जरूर recover होते हैं, आप लोगों को देखने को जरूर मिलेगा, company के business भी अगर देखने को मिला है, so overall stock बहुत ही अच्छा है, long term के लिए मैं अभी भी कहना चाहता हूँ, कि ऐसा panic होने की जरूरत है नहीं, यह सारे stock बहुत ही अच्छे, जो कि आप लोगों को अभी सस्ते दाम में देखने को मिल रहे है, 65% आप देख सकते हो, यहापे 65% से डादा लोग अगर आप सबी लोगों को बता है, यह stock जितना नीचे जा सकते है, आप इसके उपर नजर रख सकते हो, 1200 तक अगर आप लोगों को 1200, 1150 इस लेवल पे अगर यह stock वापस मिल जाता है, तो अच्छी बाते बट वापस कह रहा हूँ कि period of holding आपकी लंबी होनी चाहिए, आज ए Manda Metal Strong Share में हम लोगों को और भी ग्रावट देखने को मिल सकती है, तो आप लोगों ने नजर रखनी चाहिए, वाच लिस में जरूर आड करना चाहिए, टाइटन कंपनी जो की nifty 50, maximum जितने भी stock हम लोगों ने अभी तक देखे, maximum डिमाट को चोरके, nifty 50 वाले stock है, तो जरू यहाँ पर 44% तक की deliveries उठाते हुए, देखने को मिल रहे हैं, जो कि एक बहुत ही अच्छी बात है, तो टाइटन के उपर भी आप लोगों का नजर रहना चाहिए, जो कि एक fundamentally strong share है, उसके बाद अगर हम लोग देखते हैं, तो एक बहुत ही जबरदस share है, जिसका नमे HDFC, AMC तो यह stock भी आप सबी लोगों का बता है, हम लोगों ने यहाँ पर फिलाल 2800 पर बहुत ही अच्छी कासी यहाँ पर entry की थी, तो 2800 के बाद अभी भी यह 400 points हमारे buying price से अप ही चल रहा है, अच्छे कासी अभी भी हम लोग यहाँ पर profit में बेटे हुए, बट still मुझे ऐसा ल लगता है कि आप इसको ज़रूर एक बार consider कर सकते हो, वापस कह रहा हूँ, इस stock को भी आप लोगों ने बहुत ही जादा अपने watch list में top पे ज़रूर रखना चाहिए, जो कि मुझे long term की सब से बहुत ही जबरदस stock लगता है, आप सभी लोग पता है, यह stock में वैसे तो गिर इसके बाद वो 2700 तक भी उतना नीचे जा चुका था, बट यह buying price अच्छी थी, जो कि आप लोग कह सकते हो, कि यह long term के लिए बहुत ही अच्छा stock है, so HDFC AMC में भी आप लोगों ने यहापे बने रहना चाहिए, 25th February की बात करें तो आप देख सकते हो, यहापे लगबग 50% के आसपस delivery उठाई जा रही है, जितने भी अच्छे stock है, आप लोगों को यह delivery वाला data है, वो बहुत ही अच्छा कासा देखने को मिल सकता है, company के financials भी बहुत ही अच्छे कासे थे, जो कि हम लोग consider कर सकते हैं, उसके बाद हम लोग देख सकते है, nifty 50 से जुड़ा हुआ और returns दिये थे, तो इतने खराब situation में अगर company 20% manage कर सकती है, तो आगे future में यह company और भी अच्छे कासे return जरूर दे सकती है, तो फिलाल अगर आप यहाँ पे देखोगे, तो आज भी हम लोगों को 25 point की यहाँ पे गिरावाट देखने को मिली, और बजाज auto में यह गिरावाट औ for a startup, तो यही कहना चाता हूं कि बजाज auto भी यहाँ पे innovative चीज उनको भी पता है, आगे जाके electric vehicle को बहुत ज्यादा बढ़ावा देना वाल है, और वहाँ पे भी अगर आप देखोगे low cost में यहाँ पे electric scooter लाने की उनका plan यहाँ पे तयार है, तो यह बहुत ही अच्छी बा auto sector से जुड़ा हुआ है, जो कि nifty 50 में भी जरूर आता है, उसी के साथ साथ जो आकरी stock है, बाटा इंडिया, बाटा इंडिया के उपर आप नजर रख सकते हो, बहुत ही अच्छा कासा stock है, जो इसने all time अपना high लगाय था, वहाँ से 1500 point लगबग correct हो चुका है, आप समझ सक पर इन शारे share को आप लोगोंने pick करना चाहिए, बाटा इंडिया भी बहुत ही अच्छा stock है, long term के लिए बहुत ही बढ़िया stock है, जो कि मेरे portfolio में है, फिलाल तो मैं इस stock को holdी रखने वालो, आज के दिन के performance की बात करें, थोड़ा सा यहापे में refresh कर लेता हूं, तो present, जो current stock जो मैंने आपको बता है, यह fundamentally strong share है, यही कहना चाहिए, इन company में अगर हम लोग देखते हैं, तो as such, जो हम लोगों को globally जो pressure है, उसके वज़े से stock अगर और नीचे आ जाते हैं, तो आप लोगों को अच्छा खासा जरूर मुका मिल जाएगा इसमें enter करने का, अगर यह stock औ 3-5 सल, मतलब long term की होनी चाहिए, तभी आप लोगों को फाइदा हो सकता है, क्योंकि ऐसे पहले भी market बहुत बार ऐसा गिर चुका था, हम लोगों ने बहुत ही नीचे लेवल पर buying किये, तो आज भी हम पूरा market तो गिर रहा है, बट आज भी हमारे portfolio यहापे हरे निशान में देखने को मिल रहे है, तो इस सारे के सारे स्टॉक वापस में के रहा हूँ, आप लोगों ने जरूर वाच लिस में लगा ले चाहिए, अगर गिरावट हो जाती है, तो उसका मोका का फाइदा उटा के, आप लोगों ने इसमें निवेश जरूर करना चाहिए, बट जैसे म माच, we will be meeting on our next studio, तब तक के लिए, बाई बाई